रूस युक्रेन उससे बड़ी ख़बर सामने आ रही है। रूस की सीक्रेट एजेंसी, FSB यानि की फेडरल सिक्योरिटी सर्विस के एजेंट का एक एमेल लीक हुआ है। लीक हुई इमेल में दरसल दावा ये किया गए कि परमाडू युद अभ्यास के दोरान एक वक्त ऐसा भी आया था जो परमाडू युद का खत्रा टॉप लेवल पर पहुँच गया था। दावा ये है कि ऐसा नौका एक बार नहीं बलकि कई दफार आ चुका है। ठीक ऐसे ही धमाकों का ब्लोप्रेंट पोतिन की सीक्रेट न्यूक्लियर फाइल में तयार है। दावा है कि पोतिन की वो सीक्रेट फाइल लीक हो गई है। नहीं कि दावा है कि इस फाइल में रूस के परमाणू तयखाने का ब्लाक चैप्टर है। दावा तो यहां तक है कि इस फाइल में उन सभी तारीखों का ब्यारा है जिस दिन बाल बाल बच गया परमाणू है। अगर उन तारीखों में से एक तारीखों भी पुतिन ने अपने जगत खोल लिये होते तो यह उक्रेन पर आस्मान से पर्माणू बम का कहर बर्पा होता अगर उन चार तारीखों में से किसी एक भी देन पुतिन पर्माणू बम का बटन दबादीए होते तो कुछ ऐसी वधभन्श वाली तस्वीर दोनिया के सामने आती इमान एक चुछ पुछ बहें वह तावरीश चे ए उस दिन रूस की पर्माणू बम से लोड हुए मिसाइल ठीक ऐसे ही धुआ उडाते आस्मान को अपनी आग से जलाते हुए उक्रेन की ओर बढ़ चली होती यूक्रेन के आस्मान में सर्वनाश का शोर गूंज उड़ता और यूक्रेन युद्ध की तजवीर ठीक वैसी होती जैसे बरसों पहले जापान के हिरोशिमा और नागा साकी में देखाते कि रूस की सीक्रेट एजनसी एफस्बी यानि फेडरल सेक्योर्टी सर्विस के एक अंडरकवर एजन्ट की एक एमेल लीक हुई है जिसके बारे में दावा किया गया है कि इसमें रूस के अटम बाम और पुतिन के परमाणू युद्ध की प्लैनिंग का कच्छा चिठ्ठा है कि रूस के सीक्रेट एजन्ट की लीक होई इमेल में दावा किया गया है कि परमाणू युद्धा भ्यास की दौरान एक वक्त ऐसा भी आया था जब परमाणू युद्ध का खत्रा टॉप लेवल पर पहुँच गया था रूस की सीक्रेट एजन्सी को भी लगने लगा था कि पुतेन अब परमाणू बम का बटन धबातेंगे रूस की इस एक मिसाइल हमने ने दुनिया के सोपरपावा के बीच ही युद्ध फिक्स कर दिया था वल्ड वार की नौबत आ गई थी लेकिन पुतेन के परमाणू बम वाले खौफ ने तीसरे विश्वयुद्ध को टाल दिया दावा है कि ऐसा मौका एक पर नहीं कई बारा लीख हुई इमेल में कुछ तारीखों का भी जिक्र है 4 मार्च 2022 17 मार्च 2022 21 मार्च 2022 12 अप्रेल 2022 वो तो खेर मनाई है कि ये तारीख योक्रेन युद्ध के इतिहास में काली तारीख नहीं बनी नहीं तो रूस की इस एक मेसाइल हमले ने दुनिया के सोपर पावर के बीच शुद्ध फिक्स कर दिया था वर्ल्ड वार की नौबत आ गई थी लेकिन पोतिन के साथ कुछ ऐसा हुआ जो तीसरा विश युद्ध दटल किया तो दावा ये किया जो रहा है कि रूस की सीक्रिट एजन्सी एफस्बी यानि की फैडरल सेक्योरिटी सर्विस के एजन्स के एजन्स की लीक इमेल में मॉस्को टु पारिस परमाणू कॉल के फुल डीटेल से आखर क्या है से मिल में ये इस वक्त मापको दखाएंगे परमाणू यद्ध से दोनिया का हर एक देश खौफ खाता है जो कि परमाणू बम में एक ऐसा हथियार है जिसकी काट अब तक दोनिया का कोई देश नहीं बना पाया नियोक्लियर का जवाब सिर्फ नियोक्लियर बम से ही दिया जा सकता है या फिर युद्ध में हार मान कर रोस के सीक्रेट एजेंट के लीख हुए इमेल के मताबिक पुतिन के हाथ परमाणू बम के बटन तक पहुच गया थे लेकिन उसे दबाने से पहले पुतिन बहुत ही डर गय थे और यूक्रेइन पर परमाणू हमला बाल बाल बच गया रोस का ये सीक्रेट एजेंट कौन है जिसके इमेल ने दुनिया में संसनी मचा रखी है ये इमेल किसे भेजा गया था इसमें रोस के परमाणू बम और पुतिन के किस खौफ का जिक्र किया गया है ये सब तफसील से बताएंगे लेकिन उससे पहले रोस से जुड़ी वो खबर जान लीजे जिसने पुतिन के परमाणू चरितर से एक बार फिर परता हटा दिया है अमेरिका के अधिकारियों का कहना है कि रूस ने अमेरिका के साथ परमाणू हथियारों को लेकर होने वाली बहुत ही एहम बातचीत को टाल दिया है दोनों देशों के अधिकारी मिसर की राजधानी काहरा में 29 नमंबर से 6 दिसमबर तक परमाणू निरास्त्री करण पर फिर से चर्चा करने वाले थे एसे मार्च 2020 में कोरोना महामारी के चलते निलंबित कर दिया गया था लेकिन रूस वारता से पीछे हट गया है कि we're very calling forward to that because we continue to believe in the importance of a new start we haven't got I haven't received excuse me a real solid answer from the Russians as to why they postpone this we're gonna be working through the empathy to try to figure out what happened here and we'd like to see it get back on the schedule as soon as possible because it's important it's not just important for our two nations it's important for the rest of the world अमेरिका और रूस के बीच नई स्टार्ट संधी 2011 में प्रभावी होई थी इस संधी के तहट अमेरिका और रूस दोनों को अपने अपने पर्माणू हथ्यारों की दादाद कम करनी थी दुनिया के नौ देशों के पास पर्माणू हथ्यार है किसी भी एक देश ने न्यूक्लियर वार छेड़ दी तो दुनिया की तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी गौर करने वाली बात ये है कि दुनिया भर में परमाणू हत्यारों की दादाद 13,865 है जिसमें 90 फीस्दी परमाणू हत्यार रूस और अमेरिका के पास है रूस के पास 6500 परमाणू हत्यार है वहीं अमेरिका के पास 6185 हत्यार है रूस ने अपना पहला परमाणू परिक्षण 39 अगस्त नीस सो उन्चास को किया था रूस ने आखिरी बार 24 अक्टूबर 1990 को न्यूक्लियर टेस्ट किया था रूस अब तक कुल 715 परमाणू परिक्षण कर चुका है जिसमें 496 अंडरग्राउंड रहे है दुनिया में अब तक 2069 परमाणू परिक्षण होए है इन में से सबसे अधिक 1030 परमाणू परिक्षण अमेरिका ने किया है तरी, द्वा, अदिन, त्री रेस्टार्ट तर न्यूयोक टाइम्स की एक रेपोर्ट के मताबिक दोनिया से मशूर युद्ध विश्लेश को कमानना है कि पोतिन की सेना किसी भी परमाणू युद्ध को कैसे परमाणू युद्ध में बदलना है इसकी पूरी तैयारी कर चुकी है योक्रेन में अभी जो युद्ध हो रहा है उसे कैसे परमाणू युद्ध की शक्ल देनी है इसका अभ्यास कर चुकी है पोतिन की सेना दुनिया को दिखा चुकी है कि धर्ती से रूस कैसे परमाणू हमला कर सकता है हवा में रूस के न्यूक्लियर बॉमर कैसे परमाणू बम गिराएंगे समंदर की लेरों से कैसे रूस के युद्धपोत परमाणू मेसाइल डाग कर तबाही लेराएंगे समंदर के अंदर मौजूद परमाणू पंडुबी से रूस की सेना कैसे न्यूक्लियर अट्रैक कर सकती है